नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं एंग्जायटी के बारे में। एंग्जायटी मतलब कि ऐसा प्रॉब्लम कि जिसके अंदर आप बहुत ज़्यादा जो है वो सोचते हैं और जिसके कारण आपकी चिंता जो है वो बढ़ती है। मतलब कि ओवर थिंकिंग के कारण या फिर किसी एक ही टॉपिक के ऊपर बहुत ज़्यादा सोचने के कारण आपको चिंता होने लगती है, घबराहट होने लगती है, शरीर में जैसे कोई डर है ऐसा आप जो है वो फील करते हैं। तो ऐसी कंडीशंस के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि किस तरह से हम उसका इलाज कर सके और कौन से मेडिसिन्स उसमें यूज़ होती है, एंग्जायटी होने के रीज़न क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं। तो डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो एंग्जायटी होना या फिर जो chinta hona, तो ऐसा प्रॉब्लम है कि जिसके अंदर आप किसी एक ही टॉपिक के ऊपर बार बार सोचते रहते हैं, ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम रहता है या फिर चिंता या फिर घबराहट रहती है और आने वाले समय में कुछ बुरा या ख़राब घटने की आशंका जो है वो आपके मन में बैठ जाती है। बट एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं होता, because हर किसी के लाइफ में थोड़ी बहुत चिंता तो होती है, बट ये प्रॉब्लम या मसला तब बन जाता है कि आप जो है वो बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं, आपकी थिंकिंग जो है वो कम ही नहीं होती वो टॉपिक के बारे में या फिर वो सिचुएशंस के बारे में बहुत ज़्यादा जो है वो आप सोचते रहते हैं। तो ये होने के कुछ रीजंस होते हैं। तो पहला रीज़न ये है कि वर्क प्लेस के ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है कि आप कोई जॉब करते हैं या फिर कोई ऐसा बिजनेस करते हैं तो वहाँ पे आपका काफ़ी स्ट्रेसफुल माहौल रहता है, तो ये एक रीज़न बनता है एंग्जायटी के लिए। सेकंड है लिविंग अरेंजमेंट जो है वो आपकी चेंज हो रही है, कि आपकी प्लेस चेंज हो रही है, आपकी जगह चेंज हो रही है, आप ऐसे माहौल में रह रहे हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, या फिर आप ऐसे लोगों के साथ या फिर रह रहे हैं कि जो आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान करते हैं, या फिर इस तरह से एक कंडीशंस प्रोड्यूस होती है, ऐसा माहौल बनता है कि जिसके कारण आप काफ़ी स्ट्रेसफुल फील करते हैं और वो कंडीशंस के बारे में आप बहुत ज़्यादा जो है वो सोचते रहते हैं, तो वो भी एक रीज़न बनता है एंग्जायटी के लिए। तीसरा, प्रेगनेंसी के दौरान जो नॉर्मल चाइल्ड बर्थ जो होता है वो उसके बारे में आप ज़्यादा सोचते हैं कि उस दौरान आपको काफ़ी दर्द होगा या फिर पेन होगा, तो उसके बारे में आप ज़्यादा टेंशन लेते रहते हैं और वो एक टेंशन, वो एक चिंता आपके लिए एक बीमारी बन जाती है और ये एंग्जायटी डिसऑर्डर कही जाती है। चौथा रीज़न है कि कोई फैमिली प्रॉब्लम है या फिर कोई रिलेशनशिप में आपको प्रॉब्लम है, तो उसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं और वो भी एक एंग्जायटी का जो है वो रीज़न बनता है। फिर कोई इमोशनल शॉक है आपकी लाइफ में, मतलब कि कोई इमोशनली कोई आपको ब्लैकमेल कर रहा है या फिर किसी भी तरह से आप इमोशनली किसी से हर्ट हुए हैं, तो वो भी आपके लिए एक चिंता का एक रीज़न जो है वो बन सकता है कि उसके कारण भी आप बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं और आगे जाके ये एक बीमारी का रूप ले लेती है।
फिर हम देखें तो कोई स्ट्रेसफुल या फिर कोई ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ है आपके लाइफ के अंदर कि अचानक से कोई ऐसा एक्सीडेंटल कोई इवेंट बनी है कि जिसके कारण आप ज़्यादा स्ट्रेसफुल फील कर रहे हैं, या फिर वर्बली या फिर सेक्सुअली या फिर फिजिकली किसी ने आपको या फिर इमोशनली आपको किसी ने अब्यूज़ किया है, या फिर कोई ऐसा ट्रॉमा हुआ है आपकी लाइफ के अंदर तो भी आपको जो है वो ऐसा फील होता है। और किसी की डेथ हो जाती है कि जो आपका बहुत करीबी है, कि जिसको आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं या फिर जिससे आपको सबसे ज़्यादा लगाव है, तो उस वो पर्सन की डेथ हो जाती है तो भी आप जो है वो उसके बारे में ज़्यादा सोचते रहते हैं और वो भी एक आपके लिए एंग्जायटी का रीज़न बनता है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कि उसके सिम्टम्स क्या डेवलप हो सकते हैं, किस तरह से हम इसका इलाज कर सकते हैं और कौन से मेडिकेशंस या फिर कौन सी ऐसे अलग अलग थेरापीज़ को हम यूज़ कर सकते हैं एंग्जायटी को दूर करने के लिए। तो ऐसे ही सीखे मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर बहुत ही अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में कि कौन सी दवा हम उसमें यूज़ करें, फिर उनके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या होते हैं। तो डिटेल स्टडी करने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं मेडिसिन कोर्स को PHARMAROCKS के ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो अब समझते हैं एंग्जायटी के बारे में। तो एंग्जायटी जो है वो एक इमोशनल या फिर मेंटल हेल्थ से जुड़ी बीमारी है कि जिसके अंदर आपको टेंशन की फीलिंग सबसे ज़्यादा रहती है और उसके कारण शरीर में एक बदलाव देखने को मिलता है कि आपके शरीर का ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ता है। तो फिजिकल चेंजेस जिसको हम कहते हैं कि काफ़ी घबराहट होती है, हाथ और पैर आपके कांपने लगते हैं या फिर कई बार काफ़ी ज़्यादा पसीना आपको आने लगता है और किसी एक ही टॉपिक पे बहुत ज़्यादा जो है वो आप सोचते रहते, तो वो एक प्रॉब्लम है एंग्जायटी। तो एंग्जायटी जिन लोगों को होती है वो किसी एक ही टॉपिक पे या फिर किसी एक ही चीज़ के बारे में बहुत ही ज़्यादा सोचते रहते हैं और ओवर थिंकिंग उनका नेचर होता है या फिर काफ़ी सेंसिटिव होते हैं वो नेचर के अंदर, कि जिसके कारण होता क्या है कि कोई भी ऐसी इवेंट उनके लाइफ में बनती है तो वो टॉपिक के बारे में या फिर वो इवेंट के बारे में वो बार बार सोचते रहते हैं कि या फिर मतलब कि समझो कि किसी से झगड़ा हो जाता है या फिर घर में कोई ऐसा इंसिडेंट बनता है या फिर इवन समझो कि घर में कोई प्रॉब्लम ना हो और बाहर कोई वो ऐसी चीज़ देखते हैं तो, या फिर कोई ऐसी न्यूज़, नेगेटिव न्यूज़ वो देख लेते हैं तो उनके बारे में वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो सोचते रहेंगे और वो एक रीज़न बनता है उनके लिए एंग्जायटी का। तो ये कहा जाता है एक ओवर थिंकिंग नेचर या फिर काफ़ी सेंसिटिव नेचर। और उसके कारण क्या होता है कि आपके शरीर के अंदर या फिर आपके बॉडी के अंदर फिजिकल चेंजेस भी होते हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ता है और दूसरा स्ट्रेस लेवल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ये कंडीशन के अंदर, because जब आप ओवर थिंकिंग करते तो ऑब्वियसली आपका स्ट्रेस जो है वो बढ़ जाता है। तो सिम्टम्स क्या डेवलप होते हैं? तो सबसे पहले ट्रैम्बलिंग होना। ट्रैम्बलिंग मतलब कि आपके हाथ और पैर जो है वो इस तरह से कांपने लगते हैं या फिर आपको कंपन जैसा फील होता है।
दूसरा, आपके हार्ट में पाल्पिटेशंस मतलब कि इरेगुलर हार्ट बीट्स हो जाना या फिर हार्ट बीट जो वो इंक्रीज होने लगते हैं, दिल की धड़कनें जो वो बढ़ने लग जाती है, डिजीनेस जैसा जो आप फील करते हैं या फिर नोजिया वोमिटिंग जैसा पर्सन जो है वो फील करता है। कुछ केसेस में काफ़ी ज़्यादा ठंड लगती है कि पेशेंट ऐसा फील करता है कि उसको ठंड लग रही है, कि चाहे किसी भी कंडीशन हो तो भी उसको जो है वो ठंड लगने लगती है, या फिर अचानक से उसको गर्मी का एहसास होता है, पसीना हो जाता है और ब्रीथिंग करने में उसको डिफ़िकल्टी होती है या फिर ब्रीथिंग जो है वो शॉर्ट हो जाता है। तो ये कुछ प्राइमरी सिम्टम्स बनते हैं एंग्जायटी के अंदर। डिटेल में समझे तो सबसे पहले ब्रीथिंग करना में प्रॉब्लम होता है और सोने में दिक्कत आती है, और जो भी आपका कोई काम है कि जो भी आप कोई काम करते हैं या फिर जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है तो वो आप अच्छे से नहीं कर पाते, because आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते आपके काम के ऊपर या फिर आपकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, आपकी जो भी जिम्मेदारी वगैरह है तो उसके ऊपर आप प्रॉपर फोकस नहीं कर पाते। फिर नर्वस जो है वो आप काफ़ी फील करते हैं, रेस्टलेस फील करते हैं और काफ़ी ज़्यादा टेंस या फिर स्ट्रेसफुल आप फील करते हैं। इसके कारण क्या होता है, एक सिम्टम एक बनता है कि पैनिक अटैक पेशेंट को आ सकते हैं और डर जैसा महसूस होता है और डिजीनेस। तो कई बार ये पैनिक अटैक देखने को मिलता है कि अचानक से पेशेंट जो है वो गुस्सा हो जाता है, पैनिक अटैक जो है उसको आने लगते हैं। तो ये भी एक सिम्टम बनते हैं एंग्जायटी के, because उसके दिमाग में ऐसी चीज़ जो है वो बैठ जाती है कि जिसके बारे में वो बहुत ज़्यादा सोचने लगता है और ये सब सिम्टम्स उसके बॉडी के अंदर देखने को मिलते हैं। और फिर पेशेंट जो है काफ़ी वीकनेस जो है फील करता है, because ये माहौल के अंदर या फिर इस तरह से जो दिमागी हालत उसकी जो हो जाती है चिंता वाली, तो उसके कारण वो काफ़ी वीकनेस फील करता है या फिर थकावट जैसा पेशेंट जो फील, because एक मानसिक थकावट भी होती है कि आप मेंटली भी काफ़ी आप स्ट्रेसफुल फील करते हैं और उसके कारण भी शरीर में काफ़ी थकावट महसूस होती है, पसीना आने लगता है, हार्ट रेट आपके इंक्रीज होते हैं और उसके कारण ब्लड प्रेशर भी पेशेंट का जो है वो बढ़ता है और जो टेंशन है या फिर जो प्रॉब्लम है तो उसके बारे में वो बार बार सोचता ही रहता है और वो थिंकिंग जो है उसकी कम नहीं होती, because वो चाहे तो भी ऐसा नहीं कर पाता कि वो थिंकिंग वो कम कर सके। तो ये कुछ सिम्टम्स डेवलप होते हैं। तो उसके कारण कॉम्प्लिकेशंस क्या होंगे? कॉम्प्लिकेशंस मतलब कि कौन से दूसरे रिस्क आपके ऊपर हो सकते हैं। तो सबसे पहला है कि लंबे समय तक समझो कि आपको एंग्जायटी रहती है तो उसके कारण आप डिप्रेशन में जा सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं कि अगर स्टार्टिंग के फेजेस में एंग्जायटी को ठीक ना किया जाए तो वो आगे जाके डिप्रेशन का जो है वो स्वरूप ले लेती है और जिसके कारण बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं पेशेंट के अंदर। जैसे कि सोने में आपको प्रॉब्लम होता है कि रात को लेट नाइट तक आप जागते हैं या फिर आपको गहरी नींद नहीं आती, कि जो हम कहते हैं कि साउंड स्लीप होनी चाहिए, कि आपको गहरी नींद आनी चाहिए अच्छे से, तो वो नींद नहीं आती आपको। फिर डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, मतलब कि हमारे पाचन तंत्र से जुड़ी बीमारी आपको हो सकती है अगर आपकी लाइफ में एंजाइटी है, स्ट्रेस है, काफ़ी ज़्यादा चिंता है, घबराहट में आप रहते हैं, ऐसे माहौल में रहते हैं कि काफ़ी स्ट्रेसफुल माहौल है आपके आसपास, तो उसके कारण डाइजेस्टिव प्रॉब्लम हो सकते हैं। जैसे कि आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, या फिर कुछ केसेस में आपको तुरंत डायरिया हो जाते हैं, वाटरी डायरिया के जिसको हम लूज मोशन कहते हैं, वो भी एक प्रॉब्लम होता है, या फिर बाउल प्रॉब्लम मतलब कि हमारे इंटेस्टाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आपको हो सकते हैं कि जिसके अंदर कॉन्स्टिपेशन या फिर डायरिया जो है वो सबसे टॉप पे है। फिर क्रोनिक पेन हो सकता है आपके बॉडी के अंदर, या फिर हेडेक या मतलब कि सिर दर्द जैसा पेशेंट फील करता है। तो ये कुछ प्राइमरी कॉम्प्लिकेशंस है। और डीप में हम जाए तो सोशल आइसोलेशन हो सकता है, मतलब कि आप सोशल मतलब कि पब्लिक में जाने से आप डरते हैं, या फिर आप जो है वो ऐसा सोचते हैं कि किसी से बातचीत करने से भी आप डरते हैं, तो एक सोशली आइसोलेशन हो जाता है आपका। फिर अगर आप स्कूल में जाते हैं या फिर आप काम करते हैं कुछ, तो उस दौरान जो आपका कुछ काम है उसको आप अच्छे से नहीं कर पाते। फिर आपकी लाइफ की क्वालिटी जो है वो ये सब प्रॉब्लम्स के कारण, ये सभी मसलों के कारण पुअर हो जाती है और सुसाइड के थॉट आने लगते हैं, और कई बार लोग जो है वो सुसाइड अटेम्प्ट भी करते हैं चिंता के कारण। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और उसके कारण बॉडी के अलग अलग पार्ट्स के ऊपर असर हो सकते हैं कि जैसे कि आप देखो कि साइकोलॉजिकल हम असर देखें तो आपका ब्रेन का परफॉर्मेंस कम होने लगता है, आपकी याद शक्ति जो है वो कम हो सकती है, मेमोरी पावर आपका कम हो सकता है और डिप्रेशन में जा सकता है पेशेंट। फिर इम्यून सिस्टम के ऊपर असर हो सकता है, मतलब कि आपकी इम्यूनिटी भी उसके कारण डाउन हो सकती है। हार्ट के ऊपर हम यहाँ पे देखो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि हार्ट में लिखा है कि risk of high blood pressure, मतलब कि उसके कारण आपका ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ सकता है, हार्ट डिसीज होने के कॉम्प्लिकेशंस बढ़ सकते हैं। मसल्स में यहाँ पे आप देखो मसल्स पेन होने लगते हैं पेशेंट को, पैंक्रियास के ऊपर भी उसकी असर होती है कि जिसके कारण आपको इंसुलिन आपके शरीर में कम रिलीज होगा या फिर इंसुलिन का रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा और उसके कारण आपको डायबिटीज़ का सिम्टम्स जो है वो आपकी बॉडी के अंदर देखने को मिलेंगे, शुगर जो है वो मात्रा बढ़ती रहेगी। और सिस्टमेटिकली हम देखें तो आपके शरीर का वेट जो है वो वजन बढ़ेगा। कुछ केसेस के अंदर ऐसा देखने को मिलता है कि उनका वजन बढ़ता है या फिर ओबेसिटी के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, या फिर कुछ केसेस में ऐसा होता है कि उनकी भूख जो है वो कम हो जाती है और भूख कम हो जाने के कारण भी कई बार कुछ केसेस के अंदर वेट लॉस जो है वो देखने को मिलता है। तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो उसके ट्रीटमेंट के बारे में आप समझते हैं तो ट्रीटमेंट का सबसे पहला ऑप्शन है कि पेशेंट को अच्छे साइकियाट्रिस्ट के पास ले जाना चाहिए और उसको साइकोथेरेपी जो है वो प्रोवाइड करनी चाहिए। Because जो साइकियाट्रिस्ट होते हैं, जो मनोवैज्ञानिक होते हैं, तो वो क्या करते हैं, प्रॉपर बातचीत करते हैं पेशेंट के साथ और उसका जो प्रॉब्लम है कि किस बारे में वो सबसे ज़्यादा सोच रहा है, प्रॉब्लम क्या है, तो वो फाइंड आउट करते हैं और उसके अकॉर्डिंग टू उसकी जो है वो प्रॉपर ट्रीटमेंट करते हैं। तो सेकंड यही बात है कि टॉक थेरापी। टॉक थेरापी मतलब कि बातचीत करना, कि जब आप पेशेंट के साथ बातचीत करते हैं और बातचीत करके उससे पूछते हैं कि मेन रीज़न क्या है, किस कारण से वो चिंता में है, किस चीज़ की उसको घबराहट है, किस बात की उसको बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है, तो टॉक थेरापी से वो पता चल सकता है। फिर मेडिटेशन एक यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन है कि पेशेंट योगा कर सकता है, मेडिटेशन कर सकता है, या फिर जो स्पिरिचुअल जो अलग अलग इवेंट्स होते हैं कि अपने धर्म के अकॉर्डिंग टू, अपने मजहब के अकॉर्डिंग टू जो भी अलग अलग स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ है वो कर सकता है, कि जिससे एक माइंड जो है वो मेडिटेशन के कंडीशन में रहता है, तो वो भी एक चिंता को कम करने में मदद कर सकता है। और कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी की जो हम बात करते हैं तो उसके अंदर ये मेडिटेशन भी इन्वॉल्व हो जाता है। तो ये बनते हैं ट्रीटमेंट के ऑप्शन। फिर दूसरे हम देखें तो मेडिसिन्स की बात आती है, तो मेडिकेशंस के अंदर हर्बल मेडिकेशंस का भी ऑप्शन है, as well as allopathic medications का भी यहाँ पे ऑप्शन रहता है। तो एंटी एंजाइटी ड्रग्स जो है वो यूज़ की जाती है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं एसिटालोप्राम, तो वो यूज़ कर सकते हैं पेशेंट्स। फिर हर्बल्स के अंदर हम देखें तो हिमालय मैंडेट है, हिमालय टगारा है, होम्योपैथी के ड्रॉप्स आते हैं। तो डिटेल में जानते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में। तो 5 बेस्ट हर्बल के बारे में जानते हैं कि जो एंजाइटी आपकी कम करेगी। तो सबसे पहले हिमालय मैंडेट के जो टैबलेट्स आते हैं, हिमालय के टगारा टैबलेट्स आते हैं, R14 drops आते हैं कि जो एक होम्योपैथिक हर्बल मेडिकेशंस के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। SBL का स्लीप टाइट करके टैबलेट्स आते हैं कि जो आपको अच्छी नींद देता है और कई बार आपकी नींद अच्छे से पूरी होती है तो भी स्ट्रेस का जो कंडीशन है या फिर आपकी एंजाइटी है वो कम होने लगती है। और पांचवा हम देखें तो हिमालय का माइंड केयर करके जो टैबलेट्स आती है उससे भी ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो खासकर ये टैबलेट्स जो है वो दिन में 2 बार ली जाती है कि एक सुबह एक टैबलेट लेता है या फिर एक शाम को, या फिर जिस तरह से आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं इस तरह से ये टैबलेट्स जो है वो ली जाती है। फिर स्लीप लाइट जो टैबलेट्स आते हैं साउंड स्लीप के लिए, गहरी नींद के लिए। माइंड केयर भी एक अच्छा है because ये एक मेंटल हेल्थ से जुड़ी बीमारी है, तो जितना आपका माइंड जो है वो प्रॉपर रहता है, मेंटल हेल्थ जितनी आपकी सुधरती है, उतना ये प्रॉब्लम जो है वो धीरे धीरे सॉल्व होने लगता है। अब बात करते हैं मेडिसिन्स की एलोपैथिक में। तो सबसे पहले बेस्ट है सिटालोप्राम का ऑप्शन है, सेकंड है एसिटालोप्राम, फ्लुओक्सेटिन का ऑप्शन बनता है, पैरोक्सेटिन है और सर्टालिन।
तो ये 5 जो है वो सबसे बेस्ट मेडिकेशन जो है वो कही जाती है और डिप्रेशन को कम करने के लिए भी, और साथों साथ एंजाइटी जो चिंता है, घबराहट है, डर है, स्ट्रेस है, तो सिटालोप्राम खासकर 20 mg के डोज में अवेलेबल होता है। सिप्रालेस 10 मिलीग्राम के अंदर, फ्लुओक्सेटिन जो है वो 20 मिलीग्राम जितना, पेरोक्सेटिन की हम बात करें तो ये 20 मिलीग्राम में भी अवेलेबल होता है, एज वेल एज 37.5 मिलीग्राम के उसके कंट्रोल रिलीज टैबलेट भी अवेलेबल होते हैं। और सर्टालिन खासकर 25 मिलीग्राम। तो ये मेडिकेशंस खासकर लोअर डोज से ट्रीटमेंट शुरू की जाती है और ज़रूरत पड़ने पर ही उसका डोज जो है वो इंक्रीज़ किया जाता है, और खासकर पेशेंट दिन में 1 या 2 बार ही उसका लोअर डोज जो है वो लेते हैं। पर ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि आप बीमार हो रहे हैं या फिर आप ऐसा फील करते हैं कि आप बीमार हो रहे हैं। सेकंड, इनडाइजेशन मतलब कि खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो रहा, अपाचन की कंडीशन, एसिडिटी करवा सकती है, या फिर डिजीनेस जैसा फील होना, विजन ब्लर होना, ऐसे कुछ साइड इफेक्ट्स कर सकती है मेडिकेशन। और ड्राई माउथ होना मतलब कि गला सूख रहा है आपको, ऐसा आप फील करते हैं, या फिर एजिटेटेड मतलब कि ये दवाइयों के हाई डोज के कारण या फिर ज़्यादा डोज में कोई पेशेंट ले लेता है तो उसके कारण शरीर में जो है वो कंपन देखने को मिलती है कि हाथ और पैर इस तरह से कांपने लगते हैं, ऐसा पेशेंट जो फील करता है, एजिटेटेड फील करता है, सेकी जिसको हम कहते हैं। NCS मतलब कि चिंता कम होने के बजाय और ज़्यादा चिंता बढ़ सकती है कि अगर आपको ये मेडिकेशन सूट नहीं करते तो प्रॉपर डोज में ही ये मेडिकेशंस ली जाती है और प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न में ही ये दवाइयाँ जो है वो यूज़ करनी चाहिए। और फिर डायरिया हो सकता है कुछ लोगों को, या फिर कॉन्स्टिपेशन, भूख कम हो जाना, या फिर वेट लॉस करवा सकती है ये मेडिकेशन। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में किसी भी बीमारी के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर की, जहाँ पे आप सीख पाओगे अफोर्डेबल प्राइस में अलग अलग मेडिसिन के बारे में। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पर, या फिर हमारी ऐप को आप डाउनलोड करें। So good luck and all the best.